हेलो व्यूअर्स, WTC फाइनल में हारने के बाद INDIAN TEAM GAVASKAR की बातों की तीर से नहीं बच रहा है। WTC में हारने के बाद उन्होंने कड़ा समालोचना किया था इंडियन टीम का। उन्होंने बोला था बाइलेटरल सीरीज तो बहुत जीत चुका है, लेकिन अगर आप ICC TROPHY नहीं जीत सको तो बात मत करो, अपने आप को बड़ा क्रिकेटर मत बोलो। और फिर जब वेस्ट इंडीज़ टूर के लिए पुजारा को टीम से बाहर किया था तब भी उन्होंने समालोचना किया था। उन्होंने बोला था क्या पुजारा के कारण ही सिर्फ इंडिया हार चुका है, यानी उनका घुमा फिरा कर उनका जो इशारा था वो रोहित और कोहली की तरफ था। तो तब से वो लगातार इंडियन क्रिकेटर की समालोचना कर रहा है, इंडियन मैनेजमेंट की समालोचना कर रहा है। तो मानो कि अपोजिशन के साथ साथ इंडियन क्रिकेटर को GAVASKar के भी सामना करना पड़ रहा है। लेकिन मुझे तो लगता है ये समालोचना सही है। आप क्या समझते हो, मुझे लिखकर बताइए। तो GAVASKar ने अब जब भारत जब वेस्ट इंडीज़ टूर कर रहा है तो उधर एक शून्य से जीता भी है भारत ने। तो GAVASKar ने बोला कि इसके लिए इतना खुश होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ अब वो वेस्ट इंडीज़ नहीं है, वो एकदम वीक टीम है। वर्ल्ड ओडीआई वर्ल्ड कप में भी वो क्वालिफाई नहीं कर पाए। जो वेस्ट इंडीज़ का जो स्टार प्लेयर है वो तो आप जस्ट फ्रेंचाइजी लीग में खेलने के लिए दिलचस्प रखते हैं, तो इसलिए उन्होंने बोला इतना खुश होने के कारण नहीं है। और फिर उन्होंने बताया जो रोहित और INDIAN TEAM जब WTC में हारने के बाद जो एक्सक्यूज़ दिया था, जो एक्सप्लेनेशन दिया था, रोहित ने बोला था जो हम लोगों का जो प्रिपरेशन था वो बहुत ही कम था, बीस पच्चीस दिन पहले जाना चाहिए था। तो GAVASKar ने उन्होंने बोला जो वो लोग तो ये एक्सक्यूज़ दे रहा है, अगर प्रिपरेशन का बात करे तो अगर वो उनको बीस पच्चीस दिन में जाना चाहिए था तो, तो वो क्यों नहीं गया। और उन्होंने बोला जो सीनियर क्रिकेटर लोग ही पहले नहीं जाते, क्योंकि वो लोग जानते हैं जो हमारी टीम में जाएगा वो हमारी जो प्लेस है वो पक्का है, तो इसलिए वो नहीं जाते। तो GAVASKar ने बोला अगर जाते भी है वो जाने के बाद भी अगर वो हारते तब भी वो बोलते जब हम लोगों के ज़्यादा विश्राम नहीं हुआ है, हम लोगों को बहुत एग्जॉस्टेड हो गया है, बहुत लोड पड़ गया है। तो उन्होंने बोला जी अगर ये लोग अपने आप को दुनिया के सबसे फिट क्रिकेटर की दावा करते हैं तो ये लोग क्यों आसानी से टायर्ड हो जाते हैं। यानी GAVASKar उनका कड़ा समालोचना कर रहा है INDIAN TEAM का।
और उन्होंने इसलिए उन्होंने बोला जब वेस्ट इंडीज़ के हराने से कोई गर्व करने का एक कोई गर्व का बात नहीं है। अगर आप इंग्लैंड को, अगर आप ऑस्ट्रेलिया को, अगर न्यूजीलैंड को हरा सको तो कुछ बोलना। तो मैंने जैसे पैसे पहले बोला जब ये लॉजिकल है, इंडिया तो बहुत बार तो बायलैटरल सीरीज जीत चुका है, लेकिन ICC TROPHY जब भी आते हैं तो इंडिया का जो परफॉर्मेंस वो एकदम घट जाते हैं। दो दो बार WTC फाइनल में उठने के बाद भी वो जीत नहीं सका और दो हज़ार ग्यारह के बाद कोई ICC टूर्नामेंट में चैम्पियन भी नहीं हुआ है। तो इसलिए ये समालोचना मुझे तो लगता है सही है, आप क्या समझते हो? तो जो सामने जो ओडीआई वर्ल्ड कप है, उम्मीद करते हैं जो उधर वो हम के हम लोगों के साथ साथ gavaskar को भी खुश कर सके। तो दोस्तों यही था आज के अपडेट्स। तो वीडियो को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कमेंट और शेयर करना और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि एक youtuber के पास एक सब्सक्राइबर बहुत ही कीमती होता है, क्योंकि भाई वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, लेकिन आपको सब्सक्राइब करने में कोई मेहनत नहीं लगेगा और आपका एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए एक मोटिवेशन है। तो प्लीज़ जल्दी से जाकर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कमेंट और दोस्तों के शेयर भी कीजिए, चैनल के साथ जुड़े रहे। तो फिर मुलाकात होंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay happy stay healthy, thank you.